वेलकम एवरीवन, आज हम लोग Unit 1 का रिवीजन करेंगे। तो रिवीजन थोड़ा आपको फास्ट हो जाएगा। अगर आपको पूरे अच्छे तरीके से कोई टॉपिक समझना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में Unit 1 के जो छः चैप्टर्स है उनके लिंक आपको मिल जाएंगे। तो आज स्टार्ट करेंगे Unit 1 का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। तो पहले एडुकेशन के बारे में देखेंगे। एडुकेशन के बारे में जी के चेस्टरटन ने कहा था, education is the soul of the society. Education जो है वो सोसाइटी की आत्मा है। अगर वर्ल्ड का टीचर्स डे देखा जाए तो फिर वो मनाया जाता है अक्टूबर 5 में, और उसके ठीक एक महीने पहले मनाया जाता है इंडिया का टीचर्स डे, जो कि है सितंबर 5 को। सितंबर 5 को टीचर्स डे क्यों है? कि उस दिन जन्म था डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के, जो हमारे सेकेंड प्रेसिडेंट थे। अब एडुकेशन के डिफरेंट अप्रोचेस है कि उनके एडुकेशन का डिफरेंट गोल्स भी कह सकते हैं जिनका थ्योरी है। तो पहला है आइडियलिज्म। आइडियलिज्म मेनली आपके जो साधु होते थे, सेंट्स होते थे, वो मानते थे। वो मानते थे कि एडुकेशन इसलिए सिखाया जाता है कि आदमी जाने कि क्या सही है और क्या गलत है। सेकेंड में आता है नेचुरलिज्म। इसके मेन जो प्रवक्ता थे वो थे रविंद्रनाथ टैगोर। वो चाहते थे कि एडुकेशन जो हो हम लोग खुली एनवायरनमेंट में जाके एडुकेशन रिसीव करें। फिर आता है रैशनलिज्म। रैशनलिज्म का थिंकिंग हम लोग को सिखाता है कि जो हम लोग सामने से देख सकते हैं, जो हम लोग प्रूव कर सकते हैं वही सही है और उसी के बारे में सिर्फ एडुकेट करना चाहिए। फिर आते हैं बिहेवियरिज्म पे। बिहेवियरिज्म ये कहता है कि एडुकेशन का मेन पर्पस जो है वो है कि ह्यूमन बीइंग का जो बिहेवियर है वो चेंज करना चाहिए। इसके मेन प्रवक्ता थे ई एल थॉर्नडाइक। इसमें दो चीज़ें हैं, एक है law of exercise. Law of exercise हम लोग को ये बताता है कि कोई काम जब हम बार बार करते हैं तब हम लोग उस काम को अच्छे तरीके से कर सकते हैं। और लॉ ऑफ इफेक्ट हम लोग को ये बताता है कोई सा, कोई काम जब हम सालों दस साल करते हैं तब उस काम को हम लोग अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो लॉ ऑफ इफेक्ट हम लोग को साल के बारे में बताता है, साल या फिर तो कह सकते हैं टाइम के बारे में बताता है। फिर आते हैं forms of education. Forms of education की अगर बात की जाए तो थ्री फॉर्म्स ऑफ एडुकेशन होता है। एक होता है फॉर्मल, जो हम लोग स्कूल और कॉलेजेस में करते हैं, जहाँ पर एक टीचर होते हैं और स्टूडेंट्स उनसे एडुकेशन रिसीव करते हैं। सेकेंड आ गया हम लोग का इनफॉर्मल कॉलेज, इनफॉर्मल फॉर्म, जैसे कि आपका कम्युनिटी कॉलेज हो गया, या फिर आप अगर कोई नया लैंग्वेजेस सीखना चाहते हैं तो फिर वो सब आते हैं अंडर द इनफॉर्मल। और लास्ट में आ गया नॉन फॉर्मल, जो कि सेल्फ से। मान लीजिए आप खुद से कोई चीज़ सीखना चाहते हैं तो इसके लिए आपने यूट्यूब देखा, फिर इंटरनेट से इंफॉर्मेशन कलेक्ट।
इंटरनेट से इंफॉर्मेशन कनेक्ट इंटरनेट से इंफॉर्मेशन कलेक्ट किया, इन सबको जो आप खुद से पढ़ाई करते हैं उसे कहा जाता है non formal form of education. फिर हम लोग आएंगे टीचिंग पे। टीचिंग का जो डेफिनेशन है, teaching is a process of a learner, teacher and other variables organize in a systematic way to obtain a predetermined goal. इसमें क्या होता है, स्टूडेंट्स, ये लर्नर कौन है, students, teacher and other variables. ये अदर वेरिएबल्स क्या हो गया, ये अदर वेरिएबल्स आपका सराउंडिंग हो गया, जैसे क्लास में चेयर, टेबल, ब्लैक बोर्ड, ये सब हो गया other variables. Organised in a systematic way, एक अच्छे तरीके से सजाया जाता है to achieve, to attain a predetermined goal. Predetermined goal क्या होता है, मान लीजिए बच्चे को कोई कोर्स कंप्लीट करना है, या फिर कोई स्किल सीखना है, या फिर कोई न्यू लर्निंग करना है, या फिर सिर्फ सब्जेक्ट में नॉलेज लेना है। तो अचीव अ प्रीडिटरमाइंड गोल ये करवाया जाता है in a systematic way. Models of teaching, models of teaching अगर बताया जाए तो दो मॉडल्स होते हैं, एक होता है आपका पेडागॉगी और दूसरा होता है एंड्रोगॉगी। पेडागॉगी एकदम एंट्री लेवल का होता है, जहाँ पर टीचर का प्राइमरी रोल होता है और teacher takes care of the students. Teacher educate करते हैं, टीचर ही सिलेबस डिसाइड करते हैं और टीचर हम लोग को इंफॉर्मेशन पास करते हैं, और वही इंफॉर्मेशन रिसीव करने के बाद हम लोग एग्जाम देके वहाँ से पास होते हैं और वो नॉलेज को गेन करते हैं। इसके लिए क्या करना पड़ता है टीचर्स को, प्रिपरेशन, प्रेजेंटेशन, एसोसिएशन, जनरलाइजेशन और फिर लास्ट में एप्लीकेशन। तो एंड्रोगॉगी क्या हो गया, एंड्रोगॉगी आपके higher level of education, education जैसे कि आपका रिसर्च हो गया या फिर दूसरे हायर लेवल्स जहाँ पर टीचर सेकेंड प्लेस लेते हैं और स्टूडेंट्स से एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल रखे, कि ज़्यादातर जो पढ़ाई है वो खुद से कर सके और कोई अगर प्रॉब्लम क्रिएट हो तभी वो टीचर के पास आए। तो ये है self directed learning, this is also known as adult learning. फिर आएंगे लेवल्स ऑफ टीचिंग पे। लेवल्स ऑफ टीचिंग की अगर बात की जाए तो फिर चार लेवल्स ऑफ टीचिंग होता है। पहला है आपका ऑटोनोमस डेवलपमेंट लेवल, ये उस टाइम से स्टार्ट होता है जब हम लोग जन्म लेते हैं और तीन चार महीना गुजर जाता है। हम लोग को बहुत ही बेसिक चीज़ सिखाया जाता है, जैसे चलना, बैठना, बात करना, यह सब है ऑटोनोमस डेवलपमेंट लेवल। फिर आ गया आपका मेमोरी लेवल ऑफ टीचिंग। ये हम लोग का सेकेंड लेवल होता है जो हम लोग स्कूल में फर्स्ट टाइम एडमिशन लेते हैं उसमें देखा जाता है। इसका मेन थ्योरी दिया था हर्बर्ट ने और उन्होंने ये बताया था यहाँ पर मेनली एम्फेसाइज किया जाता है मेमोरी को, कि बच्चे को याद करवाया जाता है कोई भी जो है, जैसे कि पोइट्री हो गया, न्यूमेरिकल्स हो गया, ये सब हम लोग को याद करवाया गया था बचपन में। इसमें मेनली आपका स्टिमुलस रेस्पॉन्स देखा जाता है। स्टिमुलस रेस्पॉन्स, स्टिमुलस क्या होता है, जैसे कि कोई क्वेश्चन दिया जाता है तो उसका एक एग्जैक्ट आंसर हम लोग को देना पड़ता है, वही है आपका स्टिमुलस रेस्पॉन्स। फिर आते हैं हम लोग understanding level of teaching. Understanding level of teaching का थ्योरी जिसने दिया था वो थे मॉरिसन। इसमें हम लोग को सब्जेक्ट के बारे में नॉलेज होता है और सब्जेक्ट को हम लोग समझने लगते हैं, हम लोग उसके मीनिंग जो है वो समझते हैं। <coughs> एक्सक्यूज मी, जैसे कि आपके पोइम्स हो गए, बचपन में सिर्फ हम लोग को याद करवाए जाते हैं और इस टाइम पे पोइम्स हम लोग को पढ़ाए जाते हैं और उसका क्या मीनिंग है, कवि जो है उसने ये चीज़ क्यों लिखा था ये भी सिखाया जाता है। तो संस्कृत के श्लोक हो गए जो हम लोग को याद करने पड़ते हैं और फिर इस श्लोक के मतलब जो है वो भी हम लोग को सिखाया जाता है। तो ये हो गया during the understanding level of teaching. फिर आते हैं रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ टीचिंग। का जो थ्योरी दिया था वो थे हंट ने, और ये this is the highest level of teaching, जहाँ पर स्टूडेंट्स खुद से पढ़ाई करते हैं और कोई प्रॉब्लम हो तभी जाके वो टीचर्स से आंसर्स मांगते हैं। तो ये हो गया autonomous development of lead, autonomous development level, यहाँ पे हम लोग को बेसिक चीज़ सिखाया जाता है। मेमोरी लेवल ऑफ टीचिंग, जहाँ पर हम लोग को स्टिमुलस रिस्पॉन्स एक्सपेक्ट किया जाता है, जहाँ पर एक पर्टिकुलर क्वेश्चन पे एक पर्टिकुलर आंसर देने के लिए हम लोग को तैयार किया जाता है और सब सब्जेक्ट्स याद करवाया जाता है। अंडरस्टैंडिंग लेवल, जहाँ पर हम लोग सब्जेक्ट का जो मतलब है उसे समझते हैं और उसे कैसे अप्लाई करना है ये सब हम लोग को समझाया जाता है। रिफ्लेक्टिव लेवल है हाईएस्ट लेवल ऑफ टीचिंग, यहाँ पर हम लोग प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल रखते हैं और कोई पर्टिकुलर प्रॉब्लम अराइज हो तभी हम लोग टीचर्स के पास जाते हैं। फिर आते हैं डायनेमिक एनवायरनमेंट पे। डायनेमिक एनवायरनमेंट में तीन वेरिएबल्स होते हैं। पहला है आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो कि आपका टीचर। मान लीजिए किसी क्लास में जो स्टूडेंट्स है वो स्टूडेंट्स लिटरेचर के बारे में पढ़ना चाहते हैं, पर जो टीचर है वो मैथ्स के टीचर है।
तो इन बात से फ़र्क नहीं पड़ता है कि स्टूडेंट्स क्या सीखना चाहते हैं। मैथ्स के जो टीचर है वो ऑब्वियसली मैथ्स ही पढ़ाएंगे। तो the teacher is not dependent upon the opinion of the students, इसलिए इसे बो-, इन्हें बोला जाता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स। फिर नेक्स्ट में आता है डिपेंडेंट वेरिएबल्स। डिपेंडेंट वेरिएबल्स में क्या होता है, जैसे कि यही एग्जांपल लेते हैं कि स्टूडेंट्स जो है वो लिटरेचर के बारे में पढ़ना चाहते हैं, पर क्योंकि मैथ्स के टीचर आए हैं वो लिटरेचर के बारे में नहीं पढ़ सकते, उन्हें मैथ्स के बारे में ही पढ़ना होगा। तो students are dependent upon the teacher, इसलिए इन्हें बोला जाता है डिपेंडेंट वेरिएबल्स। फिर आता है इंटरफाइनिंग वेरिएबल्स। इंटरफाइनिंग वेरिएबल्स हो गया हम लोग का चेयर, टेबल, क्लास में एसी लगा हुआ कि नहीं, एजुकेशनल फैसिलिटीज जितने भी होते हैं उन्हें कहा जाता है इंटरवाइनिंग वेरिएबल्स। अब तीन प्रोसेसेस होते हैं उनके बारे में देख लेंगे। पहला है आपका बाइपोलर प्रोसेस। बाइपोलर प्रोसेस में क्या माना जाता है कि एजुकेशन सिस्टम जो है सिर्फ दो कंपोनेंट पे डिपेंड है, एक है आपका टीचर और दूसरा है स्टूडेंट्स। इन दोनों में पूरा एजुकेशन सिस्टम है, ये है बाइपोलर प्रोसेस। ट्राइपोलर प्रोसेस क्या मानता है, टीचर और स्टूडेंट के साथ वो और एक ऐड करता है जो कि आपका करिकुलम या फिर क्या सिलेबस है, उसे भी जब ऐड कर दिया जाता है तब बन जाता है ट्राइपोलर प्रोसेस। और फिर आता है क्वाड्रिपोलर प्रोसेस। क्वाड्रिपोलर प्रोसेस में जो एजुकेशनल फैसिलिटीज़ होते हैं, जैसा मैंने अभी बताया कि टेबल चेयर जो होते थे, मतलब टेबल चेयर, एसी, फैन, ये सब फैसिलिटीज़ जो प्रोवाइड किया जाता है, इसको भी जब ऐड किया जाता, इस कंपोनेंट को भी जब ऐड किया जाता है तब उसे कहा जाता है क्वाड्रिपोलर प्रोसेस। फिर आते हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ टीचिंग पे। टीचिंग क्यों करवाया जाता है? क्योंकि ऑब्जेक्टिव स्पेसिफिक होना चाहिए कि बच्चे को क्या सीखना है, कोई स्किल सीखना है या फिर सब्जेक्ट नॉलेज सीखना है, उसके हिसाब से टीचिंग किया जाता है। फिर आता है आउटकम बेस्ड, कि एग्जाम में स्टूडेंट्स को परफॉर्म करना है, एग्जाम में कैसा परफॉर्म करेगा, अच्छे तरीके से एग्जाम करे, या फिर कोई स्किल अगर हम लोग सिखाएं तो वो स्किल में वो एक्सपर्ट या फिर मास्टरी एक्सेप्ट कर पाए, यही है आउटकम बेस्ड। और लास्ट में आता है मेजरेबल, जो कि हम लोग मार्क्स से जानते हैं। तो teaching should be specific, outcome based and measurable. अब दो टाइप का ऑफ क्लासिफिकेशन है, एक है ब्लूम क्लासिफिकेशन, दूसरा गैग्ने एंड ब्रिक क्लासिफिकेशन।
पहले हम लोग पढ़ेंगे ब्लूम क्लासिफिकेशन। ब्लूम क्लासिफिकेशन में यह बताया था जो एडुकेशन है वो हम लोग को डिफरेंट लेवल पे इफेक्ट करता है और डिफरेंट लेवल्स को क्या बताया गया है, डोमेन। तो सबसे पहले हम लोग जो पढ़ेंगे वो है about the cognitive domain. Cognitive domain क्या है, हम लोग कोई चीज़ कितने अच्छे तरीके से समझ सकते हैं और हम लोग दिमाग का कितना ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, वही है आपका कॉग्निटिव डोमेन। जैसे कि आपका नॉलेज के लिए, कॉम्प्रिहेंशन के लिए कौन सा सब पढ़ाई जो है किस चीज़ पे एप्लीकेशन कर सकते हैं, एनालिसिस के लिए कोई कॉम्प्लेक्स चीज़ जो है उसे छोटे हिस्से में डिवाइड करें। जैसे कि हम लोग को बचपन में स्पेलिंग का सिखाया जा रहा था, तो मान लीजिए क्लासिफिकेशन हम लोग को स्पेलिंग में दिया गया, क्लासिफिकेशन नहीं आता था तो कॉम्प्लेक्स चीज़ को हम लोग को छोटे बड़े हिस्से छोटे हिस्से में डिवाइड किया जाता था, एक क्लास और एक फिकेशन। क्लास का स्पेलिंग प्लस फिकेशन का स्पेलिंग इक्वल्स टू क्लासिफिकेशन। तो यही है एनालिसिस प्रोसेस। ये जो दिमाग कर सकता है ये भी अंडर द कॉग्निटिव डोमेन। फिर आता है सिंथेसिस। सिंथेसिस मतलब जो सभी पार्ट्स होते हैं वो सब्जेक्ट के उसे एक साथ लेना। जैसे कि मान लीजिए आप ग्रेविटी के बारे में पढ़ते हैं, मोशन के बारे में पढ़ते हैं, फ्रिक्शन के बारे में पढ़ते हैं, तो ये सभी चीज़ किस बारे में है? तो फिर ये सभी चीज़ है फिजिक्स के बारे में। तो सिंथेसिस वही होता है कि combining all the parts in a whole. फिर आता है इवेल्युएशन, जहाँ पर एग्जाम लेने थे। फिर लोग देखेंगे इफेक्टिव डोमेन। इफेक्टिव डोमेन का सीधा मतलब है इफेक्टिव डोमेन में हम लोग रिएक्शन सीखते हैं, किस जगह पे किस तरीके से रिएक्ट करना चाहिए। इफेक्टिव डोमेन में एक इंपॉर्टेंट चीज़ है इमोशनल इंटेलिजेंस। इमोशनल इंटेलिजेंस का थ्योरी किसने दिया था? तो डैनियल गोलमैन में। डैनियल गोलमैन ने कहा था हमारे ब्रेन में जो एफ, कोई भी टेंस सिचुएशन आता है, कोई भी प्रॉब्लम्स आते हैं, तब हमारे ब्रेन में दो जगह हैं, एक होता है इमोशनल साइड और एक होता है रैशनल साइड। जब भी कोई टेंस सिचुएशन होता है तब फर्स्ट हम लोग का ब्रेन का जो साइड रिएक्ट करता है वो होता है इमोशनल साइड, उसके बाद एक्ट होता है रैशनल साइड। इसलिए बोला जाता है कि कोई भी टेंस सिचुएशंस हो या फिर कोई भी बड़े डिसीजंस हो, हम लोग को एक बार में नहीं लेना चाहिए कि तब तक हम लोग का rational side of brain develop नहीं होता है। और रैशनल साइड डेवलप होने के बाद थोड़ी देर शांत बैठने के बाद ही हम लोग को कुछ डिसाइड करना चाहिए। तो वही यहाँ पर दिया हुआ है इमोशनल इंटेलिजेंस।
इसका एग्जाम्पल है आपके एटीट्यूड। फिर आते हैं साइकोमोटर डोमेन। साइकोमोटर डोमेन में क्या है, कोई भी जो स्किल है, कोई भी फिजिकल काम है जो हम लोग करते हैं, all of those come under the psychomotor domain. फिर आएंगे गैग्ने एंड ब्रिग्स क्लासिफिकेशन। गैग्ने और ब्रिग्स क्लासिफिकेशन में पहले आता है इंटेलेक्चुअल स्किल। इंटेलेक्चुअल स्किल में आता है कि कोई चीज़ हम लोग कैसे अंडरस्टैंड करते हैं, कैसे लर्न करते हैं, ये सब आता है हम लोग के इंटेलेक्चुअल स्किल में। फिर आता है हम लोग का कॉग्निटिव स्ट्रेटजीज। कॉग्निटिव स्ट्रेटजीज में हम लोग क्या आते हैं कि कौन सा चीज़ हम लोग कैसे रिमेम्बर करते हैं। फिर आता है वर्बल इंफॉर्मेशन। वर्बल इंफॉर्मेशन का एक एग्जांपल अगर दूँ, हम लोग में से बहुत जन अच्छे तरीके से इंग्लिश बोल नहीं पाते हैं। तो इंग्लिश बो, ना बोलने का वजह ये नहीं है कि हम लोग उसे अंडरस्टैंड नहीं करते, इंग्लिश अंडरस्टैंड नहीं करते, पर उस वक्त पे एग्जैक्ट मोमेंट पे हम लोग को वर्ड हमारे दिमाग में नहीं आता है और हम लोग अच्छे से सेंटेंस को फॉर्म नहीं कर पाते हैं। वही है आपका वर्बल इंफॉर्मेशन। कि अगर हम लोग के पास सभी वर्ड्स हो और सेंटेंस का अच्छे तरीके से नॉलेज हो तो फिर हम लोग अच्छे तरीके से बात कर सकते हैं। फिर आता है मोटर स्किल्स। ये वही फिजिकल जितने भी एक्टिविटीज़ है उन्हें कहा जाता है मोटर स्किल्स। और लास्ट में आता है एटीट्यूड, जो कि आपका इमोशनल इंटेलिजेंस का हिस्सा है। फिर हम लोग देखेंगे इफेक्टिव टीचिंग प्रैक्टिसेस, जिसे कहा जाता है मैक्सिम्स ऑफ टीचिंग। तो सबसे पहले आता है फ्रॉम सिंपल टू कॉम्प्लेक्स। तो अब अगर आप याद रखेंगे कि जूनियर क्लासेस में हम लोग को पहले सिखाया जाता था वन टू थ्री, उसके बाद हम लोग को सिखाया गया एडिशन, उसके बाद सिखाया गया अलजेब्रा। तो हम लोग को पहले सिंपल से फिर हम लोग को कॉम्प्लेक्स के तरफ ले जाया गया था। फिर आता है फ्रॉम नोन टू अननोन। अब देखिए, अगर हम लोग को पहले ही एडिशन सिखाया जाएगा तो हम लोग को वो चीज़ समझ में नहीं आएगा, पर हम लोग अगर पहले सीखेंगे वन टू थ्री क्या होता है, फिर जाके सीखेंगे एडिशन क्या होता है, और एडिशन सीखने के बाद अलजेब्रा सीखेंगे तो अलजेब्रा सीखने के टाइम हम लोग को पता होगा एडिशन क्या, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, तो अलजेब्रा सीखना हम लोग के लिए आसान होगा। तो वही है फ्रॉम नोन टू अननोन। देखिए from whole to part, from whole to part में क्या होता है, न्यूमेरिकल सिस्टम जो होता है, पहले जो होता है हम लोग को वन से नाइन तक सिखाया जाता है, उसके बाद एक लेवल उठने के बाद टेन टू हंड्रेड तक सिखाया जाता है, और उसके बाद हम लोग खुद ही सीख जाते हैं कि हंड्रेड टू इनफाइनाइट नंबर्स हो सकते हैं। तो ये जो पूरा सिस्टम है इसे नंबर सिस्टम बताया जाता है, पर इसे छोटे छोटे लेवल्स में कराया जाता है। यही है फ्रॉम होल पूरे चीज से to part of the subject.
From psychological to logical. Psychological मतलब हम लोग को पहले याद करवाया जाता है, फिर लॉजिकल सेंसेस में लाया जाता है। साइकोलॉजिकल मान लीजिए हम लोग को पहले सिखाया जाता है वन, वन के बाद होगा टू। हम लोग कभी भी लॉजिकल तरीके से नहीं सीखते कि टू के बाद सेवन क्यों नहीं होगा या फिर एट क्यों नहीं होगा। हम लोग को ये एकदम अच्छे तरीके से याद कराया जाता है कि वन टू उसके बाद हमेशा होगा थ्री। इसके बाद ही हम लोग लॉजिकल चीज़ें सीखते हैं। जैसे एडिशन में हम लोग सीखते हैं थ्री प्लस थ्री क्या होगा, सिक्स। कोई भी नंबर होगा जो एडिशन का लॉजिक है उसके लिए सेम रहेगा। पहले हम लोग को याद करवाया जाता है, फिर लॉजिकल चीज़ें सिखाए जाते हैं, फिर ट्रेनिंग द सेंसेस। अब आएंगे principles of teaching. Principle of teaching अगर बात की जाए तो दो प्रिंसिपल है। पहला है आपका जनरल प्रिंसिपल, फिर आएगा आपका साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल। जनरल प्रिंसिपल की अगर बात की जाए तो इसके पहले आता है, मतलब जनरल प्रिंसिपल में पहले आता है principle of motivation. Principle of motivation में क्या होता है, जो स्टूडेंट्स होते हैं जो अच्छा परफॉर्म करते हैं उन्हें मोटिवेट किया जाता है। तो जैसे कि उनको गिफ्ट दिया जाता है या फिर प्राइजेस दिए जाते हैं, तो यही है प्रिंसिपल ऑफ मोटिवेशन। फिर आता है प्रिंसिपल ऑफ इंटरेस्ट, कि कोई भी सब्जेक्ट में जब स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट रहता है तब वो स्टूडेंट सब्जेक्ट में अच्छा परफॉर्म कर सकता है। तो यही होता है प्रिंसिपल ऑफ इंटरेस्ट। और टीचर्स का मेन क्राइटेरिया यही होता है कि कोई भी सब्जेक्ट में स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट जगा पाए। फिर आता है principle of linking with life. Principle of linking with life में हम लोग को रियल लाइफ एग्जाम्पल्स जो हो, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स जो है उनसे लिंक किया जाता है ताकि हम लोग को समझने में वो आसानी हो। फिर principle of definite aim. Principle of definite aim में हम लोग को जो एडुकेशन दिया जाता है वो एक डेफिनेट कारण से दिया जाता है कि हम लोग कोई स्किल सीख ले या फिर कोई सब्जेक्ट के बारे में नॉलेज गेन कर ले। तो प्रिंसिपल यही है प्रिंसिपल ऑफ डेफिनेट एम। फिर आता है principle of recognising individual difference. इसमें देखा जाता है कि हर एक स्टूडेंट का जो लेवल है वो अलग है और उसका अलग कैपेसिटी होता है, तो उसके हिसाब से उसको टीच किया, उसको सिखाया जाता है ताकि वो अपने अच्छे तरीके से, ऑप्टिमम तरीके से परफॉर्म कर पाए। फिर आता है principle of planning. Principle of planning में आप देखेंगे, अगर आप KVS Madaan sir का ये बुक देखें तो Unit 1 में बहुत सारे टॉपिक्स हैं और उसे ठीक तरीके से ऑर्गेनाइज करके दिया गया है ताकि हम लोग को समझ में आए। तो प्रिंसिपल ऑफ प्लानिंग यही है कि कोई भी सब्जेक्ट जब आप टीच करने जाते हैं तब उसे ऑर्गेनाइज करना चाहिए ठीक तरीके से ताकि स्टूडेंट्स के लिए आसानी हो।
प्रिंसिपल ऑफ डिवीजन मैंने ये वीडियो स्टार्ट होने से पहले ही बताया था कि ये जो पूरा चैप्टर है इसे छह हिस्सों में डिवाइड किया है, क्योंकि पहले जब हम लोग ये समझना चाहेंगे तब ये आसानी से हम लोग को समझ में नहीं आता, पर अभी यहाँ पर एक बार मैंने ये सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिया इसलिए मैं जल्दी करवा रहा हूँ रिविजन। यही है आपका प्रिंसिपल ऑफ रिविजन कि कोई सब्जेक्ट कंप्लीट करने के बाद उसे फिर से रिवाइज करना। फिर आता है principle of democratic dealing. Principle of democratic dealing में क्या होता है, टीचर जो है स्टूडेंट से उनके प्रॉब्लम्स पूछते हैं और ये पूछते हैं कि कौन सा सिचुएशन, कौन सा चीज़ है जो उनको समझ में नहीं आया, और उसी चीज़ को डायग्नोज करते हैं और फिर उनको अच्छे तरीके से समझाते हैं। तो ये है प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेटिक डीलिंग। फिर आएंगे psychological principle. Psychological principles basically आपके सेम है, सिर्फ एक दो डिफरेंसेस है। पहला है principle of motivation and interest, फिर है principle of recreation. Principle of recreation मान लीजिए आप 40 मिनट से कोई सब्जेक्ट पढ़ते हैं, फिर 5 मिनट्स का ब्रेक लेते हैं और फिर से 40 मिनट वो सब्जेक्ट पढ़ते हैं। इससे क्या होता है, आपका ब्रेन का फैटिग नहीं होता है और आपको वो सब्जेक्ट और भी अच्छे तरीके से समझ में आता है। यही है प्रिंसिपल ऑफ रिक्रिएशन। फिर आता है principle of repetition and exercise, जो कि है आपका रिवीजन, कि practice makes a man perfect. फिर आता है principle of sympathy and cooperation. कोई भी स्टूडेंट्स का लेवल अलग अलग होता है, उसको समझ के उस स्टूडेंट के साथ बिहेव करना चाहिए और उसके साथ कोऑपरेट करना चाहिए। फिर आता है प्रिंसिपल ऑफ रीइंफोर्समेंट। ये वही है कि अवार्ड्स देना चाहिए, प्राइजेस देना चाहिए, ताकि स्टूडेंट्स को पता चले कि कौन सा सही बिहेवियर है और वो उन्हीं बिहेवियर को लाने के लिए कोशिश करे। फिर आएंगे हम लोग माइक्रो टीचिंग में। माइक्रो टीचिंग में क्या होता है, हम लोग जब, अ, रिसर्च स्टूडेंट्स जो है, रिसर्च स्टूडेंट्स को क्लासेस में भेजा जाता है कि वो कोई क्लासेस ले, ताकि उनको बाद में जब वो टीचर के प्रोफेशन में आएंगे उसके लिए उनको पहले से ट्रेनिंग दिया जाता है। इसी को कहा जाता है आपका माइक्रो टीचिंग। फिर आता है methods of teaching. Methods of teaching में टीचर सेंटर्ड मेथड है और लर्नर सेंटर्ड मेथड है। टीचर सेंटर्ड मेथड ये होता है कि टीचर जो होता है वो प्राइमरी फोकस होता है और टीचर ही मेनली एडुकेट करते हैं स्टूडेंट्स को। और लर्नर सेंटर्ड मेथड में आप समझ ही रहे हैं कि स्टूडेंट्स आपके मेन फोकस होते हैं कि स्टूडेंट्स कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, कितने टाइम तक पढ़ना चाहते हैं, ये सब देखा जाता है। तो ये है आपका लर्नर सेंटर्ड अप्रोच। और टीचर सेंटर्ड अप्रोच में टीचर डिसाइड करते हैं कि क्या सिलेबस होगा, कितने टाइम तक वो पढ़ाई होगा, ये सब डिसाइड करते हैं टीचर। दोनों को जब मिला दिया जाता है तब बनता है आपका मिक्स अप्रोच।
तो टीचर सेंटर्ड मेथड के कुछ एग्जाम्पल है, lecture method, team teaching, TV और वीडियो प्रेजेंटेशन और dialogic teaching. Mixed group method जो है, मिक्स्ड ग्रुप मेथड के एग्जाम्पल है ग्रुप डिस्कशन। अब ग्रुप डिस्कशन में एक नॉर्मल होता है जो क्लासरूम डिस्कशन, दूसरा है formal group discussion. Formal group discussion में क्या होता है, एक टीचर मान लीजिए कोई ग्रुप है, उस ग्रुप को डिवाइड कर देते हैं, फिर ग्रुप में से एक जन को वो रखते हैं रिकॉर्डर। अब ये रिकॉर्डर का ये काम होता है कि स्टूडेंट से जितने भी ओपिनियंस होते हैं वो रिकॉर्ड कर लेते हैं, वो एक पर्ची पे लिख लेते हैं और जाके वो टीचर को देते हैं। और टीचर को जब ये पता चलता है कि सबका ओपिनियंस कैसा है, टीचर लास्ट में अपने फाइनल ओपिनियन प्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर देख लेंगे एक बार, a person who will be the recorder notes down the points. तो ग्रुप को डिवाइड करते हैं, फिर ग्रुप में जो रिकॉर्डर होता है वो जितने भी पॉइंट्स होते हैं उन पॉइंट को नोट डाउन करता है और आखिर में teacher gets all the notes made by the recorder, teacher sums up the discussion. तो फाइनल क्या ओपिनियन है उस थॉट के ऊपर वो टीचर बता देते हैं। फिर आपका प्लान्ड, पार्टली प्लान्ड, अनप्लान्ड, ये सब है मिक्स्ड ग्रुप के under. Seminar, panel discussion, brainstorming, project method, simulation, tutorials और डेमोन्स्ट्रेशन मेथड। अब देखेंगे learner centre teaching. Learner centre teaching के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पर मेन फोकस जो होता है आपका स्टूडेंट्स होता है और उसका स्टूडेंट्स का ओवरऑल डेवलपमेंट, डेवलपमेंट ओवरऑल डेवलपमेंट के ऊपर देखा जाता है और स्टूडेंट्स का क्या कंफर्ट है, उसके पॉजिटिव क्या है, नेगेटिव क्या है, ये सब के ऊपर फोकस दिया जाता है। तो यही है आपका लर्नर सेंटर टीचिंग। इसमें आपके असाइनमेंट्स हो गए, केस स्टडी हो गए, programmed instruction, personalised system of instruction, computer assisted learning, open learning, interactive video, heuristic method और डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन। यहाँ पर डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन का एक पिक्चर दिया हुआ है। डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन में आप देख सकते हैं जो बच-, जो बच्चे हैं उनके डिफरेंट हेडफोन्स लगाए हुए हैं और उन्हीं के ऊपर उनको इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है। हर एक स्टूडेंट के ऊपर फोकस किया जा रहा है।
यहाँ पर हर एक स्टूडेंट के ऊपर फोकस किया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो बच्ची है वो शायद से ड्राइंग कर रही है और यहाँ पर जो बच्ची है वो कोई चीज़ सीख रही है थ्रू टैबलेट। तो हर एक बच्चे को अलग तरीके से ट्रीट किया जाता है उनके पॉजिटिव और नेगेटिव देख के। यही है आपका differentiated instruction which is a form of learner centred teaching. Teaching strategies की अगर बात करें तो दो तरीके के होते हैं, एक है ऑटोक्रेटिक और एक परमिसिव स्टाइल। तो ऑटोक्रेटिक स्टाइल में क्या होता है, जो टीचर होते हैं वही सब डिसाइड करते हैं और वो स्टूडेंट्स का कोई भी ओपिनियन नहीं सुनते हैं। और परमिसिव स्टाइल में स्टूडेंट्स के ओपिनियन मैटर करते हैं, स्टूडेंट्स बताते हैं उनको क्या पसंद है, किस जगह पे वह वीक है और किस जगह पे उन्हें फिर से रिपीटेड मतलब अंडरस्टैंडिंग चाहिए या फिर उस सब्जेक्ट को फिर से रिपीट करना होगा। तो यही है आपका परमिसिव स्टाइल। फिर आएंगे गैग्नेस टीचिंग प्रोसेस पे। गैग्नेस टीचिंग प्रोसेस में अगर देखा जाए तो गैग्ने ने कुछ प्रोसेस दिया है जो टीचर्स को फॉलो करने चाहिए ताकि टीचिंग प्रोसेस स्मूथ रहे और अच्छे तरीके से रहे। सबसे पहले उन्हें टीचर्स को बच्चों का अटेंशन गेन करना पड़ेगा, फिर बच्चों को बताना पड़ेगा ओरिएंट द लर्निंग कि उस टाइम पे बच्चे मतलब समरी एक देना पड़ेगा, ब्रीफ समरी कि वो क्या एजुकेशन रिसीव करेंगे। फिर stimulate recall of prior knowledge, अगर पहले का कुछ नॉलेज होगा तो उसे फिर से वापस लाने के लिए बोला जाएगा। प्रेजेंट कंटेंट मटेरियल क्या क्या उन्हें पढ़ना पड़ेगा ये बताया जाता है। प्रोवाइड लर्नर्स गाइडेंस, उन्हें अंडरस्टैंड करने के लिए हेल्प करना। फिर आता है प्रैक्टिस, जिसमें आता है रिविजन करवाना सब्जेक्ट का। फिर आता है प्रोवाइड इंफॉर्मेटिव फीडबैक, जिसमें आता है आपका एग्ज़ाम लेते हैं और फिर एग्ज़ाम के बाद देखा जाता है कौन से पार्ट में जो है स्टूडेंट्स वीक है या फिर उनको समझ में नहीं आया। फिर आता है टेक एग्ज़ाम्स, ये फॉर्मल होता है और ये आपके वीकनेस देखने के लिए नहीं होता है, ये आपके मार्क्स के लिए और रैंकिंग के लिए दिया जाता है। फिर इन्हेंस रिटेंशन एंड ट्रांसफ़र। अब आता है फोर पिलर्स ऑफ लर्निंग। अब जो लर्निंग करते हैं हम लोग, जो एजुकेशन रिसीव करते हैं वो किस लिए करते हैं, इसके रिगार्डिंग जैक्स टेलर ने एक थ्योरी दिया था, उनके हिसाब से इसके चार कारण हैं। पहला है फॉर नॉलेज, दूसरा है to live together in a society, society में एक साथ रहने के लिए।
तीसरा है आपका लर्निंग टू डू, कि कोई भी स्किल सीखने के लिए। और चौथा है आपका लर्निंग टू बी, तो टू एग्जिस्ट इन सोसाइटी। इसका मतलब ये नहीं है सिर्फ सोसाइटी में जिंदा रहना है, सोसाइटी का एक पार्ट बनना है अपने बिहेवियर से, स्किल से। तो सोसाइटी का एक पार्ट बनने के लिए हमको इम्पोर्टेंट है एजुकेशन रिसीव करना। अब देखेंगे offline versus online method of teaching में डिफरेंसेस क्या क्या है। तो सबसे पहले देखेंगे ऑफलाइन में, ये ऑनलाइन में। ऑफलाइन में आपका टीचर फोकस्ड है, जैसे कि यहाँ पर मैं जो करा रहा हूँ ये टीचर फोकस्ड है, मैं कुछ भी सब्जेक्ट टीच कर दे रहा हूँ, मुझे वहाँ से इंटरेक्शन का पता नहीं चल रहा है कि आप लोगों को समझ में आ रहा है या फिर नहीं समझ में आ रहा है। अब ऑनलाइन मेथड में क्या होता है, मान लीजिए कोई लाइव क्लासेस है तो वहाँ पर जो टीचर है आपके स्टूडेंट्स के कमेंट्स पढ़ते हैं और उनके हिसाब से आंसर देते हैं, तो वो हो गया आपका लर्नर फोकस्ड। सेकेंड है आपका लर्निंग इज पैसिव। लर्निंग जो है वो आप कितना कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे वो मैं नहीं देख सकता। दूसरा है आपका लर्निंग इज एक्टिव। बहुत सारे online courses में जो है वहाँ पर एग्ज़ाम लिया जाता है और एक एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद ही आप दूसरे पे जा सकते हैं, तो वहाँ पर लर्निंग जो है वो एक्टिव होता है। फिर इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटजी जो है वो मल्टीमीडिया इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटजी है वो ज़्यादातर वर्बल होता है। तो वर्बल में क्या होता है, जो टीचर होते हैं वो लेक्चर्स प्रोवाइड करते हैं, तो उसी के थ्रू हम लोग को इंफॉर्मेशन मिलता है। और यहाँ पर इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटजी क्या है, वो है मल्टीमीडिया। मल्टीमीडिया का मतलब क्या हो गया, मान लीजिए यहाँ पर जो वीडियो आप देख रहे हैं वहाँ पर इंस्ट्रक्शनल मल्टीमीडिया है, जैसे कि यहाँ पर आपका पावर पॉइंट चल रहा है, यहाँ पर पेन टूल यूज़ हो रहा है, एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म यूज़ किया जा रहा है, तो इसे कहा जाता है मल्टीमीडिया। फिर यहाँ पर है interaction between students and technology is less. तो क्लास में जब हम लोग पढ़ाई करते हैं तो ज़्यादा हम लोग का टेक्नोलॉजी से कोई मतलब नहीं होता है, और यहाँ पर जब ऑनलाइन क्लास करते हैं तब हम लोग को टेक्नोलॉजी आना चाहिए, जैसे कि कौन सा मोबाइल यूज़ आप मोबाइल यूज़ करते हैं या फिर कोई ऐप है तो आपको कोई बेसिक लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी आना चाहिए और ऑनलाइन मेथड ऑफ एजुकेशन। पांचवा है यहाँ पर फेस टू फेस इंटरेक्शन ज़्यादा होता है। जैसे कि क्लास में कोई भी पढ़ाई होता है तो उस टाइम पे आपका फेस टू फेस इंटरेक्शन ज़्यादा होता है, पर ऑनलाइन मेथड में मान लीजिए थाउजेंड ऑफ स्टूडेंट्स को एक क्लास कर रहे हैं, वहाँ पर आपका फेस टू फेस इंटरेक्शन कम होता है। फिर यहाँ पर ड्यूरेशन ऑफ स्टडी इज फिक्स। यहाँ पर मान लीजिए फोर्टी मिनट्स के एक क्लास होता है और फोर्टी मिनट्स के बाद जब बेल बज जाता है तब टीचर क्लास से चले जाता है। यहाँ पर ड्यूरेशन ऑफ स्टडी जो है वो फिक्स नहीं होता है। मान लीजिए कोई स्टूडेंट बीस मिनट के लिए वीडियो देख रहा है या फिर कोई स्टूडेंट दो घंटे के लिए वीडियो देख रहा है, तो अपने मर्जी से कर सकता है। फिर आएंगे massive open online course. Massive open online course का जो शॉर्ट फॉर्म है वो है एम ओ ओ सी। इंडिया जो है this is the second largest user of M O O C after U S A. अगर मैसिव ओपन online course की बात की जाए तो दो तरीके के होते हैं, एक होता है सी और एक होता है एक्स। सी में क्या होता है, सी से ही आप समझ सकते हैं कि जो कोर्सेस होते हैं उन्हें चेंज कर सकते हैं और जो स्टूडेंट होते हैं अपने हिसाब से उस पर अडेप्ट कर सकते हैं। पर एक्स एम ओ सी सी में क्या होता है, जो कोर्स होता है वो पहले से डिज़ाइन किया रहता है, एक फिक्स डिज़ाइन रहता है, उसी के हिसाब से स्टूडेंट को पढ़ाई करना पड़ता है। अब देखेंगे फीचर्स ऑफ एम डबल ओ सी। तो इसमें आपका कोर्स फॉर्मेट रहता है कि पूरा कोर्स दिया हुआ रहता है और आप कैसे इसको पढ़ाई करना चाहते हैं वो आप पे डिपेंड रहता है। फिर लर्निंग मॉडल, लर्निंग मॉडल ये भी हो सकता है कि वो सिर्फ आप ऑनलाइन वीडियो देख सकते हैं या फिर ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों अवेलेबल हो सकता है। फिर आता है number of courses, number of users, institutional credit. बहुत सारे एम ओ सी जो है वो इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट, मतलब बहुत सारे बड़े बड़े जो इंस्टीट्यूशंस हैं अपने एम ओ सी चलाते हैं। बहुत सारे ऐसे भी है जिन्हें कोई भी इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट नहीं मिला है। फिर आता है प्लेटफॉर्म लैंग्वेज की वहाँ पर जो भी आप इंस्टीट्यूट में जा रहे हैं वहाँ पर कौन-कौन से लैंग्वेजेस अवेलेबल है, कौन-कौन से लैंग्वेजेस के वीडियो अवेलेबल है। फिर आता है ऐप प्लेटफॉर्म। ऐप प्लेटफॉर्म मतलब उसको आप मोबाइल में देख सकते हैं, एंड्रॉयड में देख सकते हैं, कंप्यूटर एप्पल में देख सकते हैं या फिर दूसरे विंडोज़ में देख सकते हैं। तो यही है आपका ऐप प्लेटफॉर्म। तो यहाँ देखेंगे process of M double O C courses. M double O C courses में क्या है, पहले एक प्लेटफॉर्म आपको चूज़ करना पड़ता है कि कौन से प्लेटफॉर्म में आप करेंगे। जैसे कि आपका यूडेमी हो गया, या फिर दूसरे कोई भी कोर्सेस हो गए। फिर वहाँ पर आपको बोला जाता है एक अकाउंट क्रिएट करने के लिए। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको डिसाइड करना पड़ता है आप क्या कोर्स करेंगे। पहला है आपका ऑडिटेड कोर्स। ऑडिटेड कोर्सेज का मतलब क्या होता है कि कोर्स आप अपने लिए कर रहे हैं कि आपने कोर्स सीखना है। इस कोर्सेस में आपको किसी भी तरीके का सर्टिफिकेट नहीं मिलता है, कंप्लीट करने के बाद किसी भी तरीके का सर्टिफिकेशन नहीं मिलता है कि आपने वो कोर्स सीख लिया। दूसरा आता है सर्टिफाइड कोर्स। सर्टिफाइड कोर्स में क्या होता है, आप कोर्स को कंप्लीट करने के बाद आपको सर्टिफिकेट मिलता है कि इसने ये कोर्स कंप्लीट कर लिया और इसीलिए उसको सर्टिफिकेट मिलता है। फिर आता है स्पेशलाइज्ड कोर्स। स्पेशलाइज्ड कोर्स में क्या होता है, कोई एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे आपको पूरा ज्ञान दिया जाता है ताकि आपको उस सब्जेक्ट मैटर पे स्पेशलाइजेशन रिसीव करे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग मास्टर क्लास, जहाँ पर आपको 23 कोर्सेज एक ही साथ करवाया जा रहा है। यही है आपका स्पेशलाइजेशन कोर्स। फिर आता है आपका enrolling in course. Enrolling in course में आप ऐड टू कार्ट करते हैं, जो भी कोर्स आपको पसंद है उसके लिए पेमेंट करते हैं और पेमेंट करने के बाद वो कोर्स कंप्लीट करके सर्टिफिकेट रिसीव करते हैं। तो जैसे मैंने बताया था एमओसी इंस्टीट्यूशन से लिंक होते हैं, तो कुछ कुछ एमओसी इंस्टीट्यूशन से नहीं भी लिंक होते हैं। तो जो इंडिया में फेमस एमओसी है और जो इंस्टीट्यूशन से लिंक है उनके नाम देख लेंगे। एनपीटीईएल ये आईआईटी से लिंक है, मूकिट जो कि आईआईटी कानपुर से रिलेट है, आईआईटी बीएक्स जो कि आईआईटी बॉम्बे से रिलेट है, और ईपीजी पाठशाला जो कि आपका यूजीसी चलाता है। अब अब देखेंगे चैलेंजेस, मतलब प्रॉब्लम्स क्या क्या है एमओओसी के लिए इंडिया में। तो पहला है आपका technological infrastructure investment diversified needs. मतलब आप अगर देखेंगे कि जो डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया है वहाँ पर डिफरेंट लैंग्वेजेस है, तो डिफरेंट लैंग्वेजेस में टीच करवाना पॉसिबल नहीं होता है एम डबल ओ सी में, तो ये एक प्रॉब्लम हो जाता है। जैसे कि आप अगर यूएसए में करेंगे तो फिर वहाँ पर एक कोर्स अगर बनाएंगे आप इंग्लिश में तो फिर ऑल ओवर यूएसए उसे एक्सेप्ट किया जाएगा, उसे सभी लोग समझ सकते हैं। पर इंडिया में ऐसा नहीं है। Adaptation of M O O C among learners. तो इससे पहले अगर कोरोना से पहले हम लोग की लोग बात करें तो हम लोग बिल्कुल भी online courses के बारे में नहीं जानते थे, ऑनलाइन एडुकेशन के बारे में नहीं जानते थे। तो वही बात किया जा रहा है कि कोरोना के बाद भी बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, लर्नर्स ऐसे हैं जिनको ऑनलाइन एडुकेशन के बारे में पता नहीं है।
फिर है आपके क्वालिटी ऑफ टीचर्स, जो टीचर्स एमओसी पे पढ़ाते हैं वो क्वालिफाइड नहीं होते और अच्छी क्वालिटी के टीचर्स ना होने के वजह से जो एमओसी का क्वालिटी होता है वो भी नीचे गिर जाता है। फिर हम लोग देखेंगे स्वयं के बारे में। स्वयं एक एम डबल ओ सी है जो कि आपके इंडिया में बनाया गया है। इसमें आपको एडुकेशनल क्लासेस मिल जाएंगे और कब तक के एडुकेशनल क्लासेस मिल जाएंगे, class 9 students to post graduation के जो सब्जेक्ट्स हैं उनकी क्लासेस यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। There are over thousands of faculty members who prepare these courses. Marks secured to be transferred to academic records. तो यहाँ पर आप जब कोर्सेज कंप्लीट करेंगे और एग्ज़ाम देंगे, यहाँ पर जो मार्क्स है उसे आप अपने सीवी में भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर कोर्सेज को चार हिस्से में डिवाइड किया गया। एक है आपका वीडियो ट्यूटोरियल्स, दूसरा आपका ई कंटेंट जहाँ पे आपको मान लीजिए PDF दिया जाता है, सब्जेक्ट रिलेटेड PDF। फिर है आपका सेल्फ असेसमेंट जहाँ पे एग्जाम्स लिए जाते हैं, और डिस्कशन फोरम जहाँ पर आप अपने दोस्तों के साथ बात कर सकते हैं या फिर दूसरे जो एस्पिरेंट्स हैं उनके साथ बात कर सकते हैं। फिर आता है स्वयं प्रभा। स्वयं प्रभा एक टीवी का वेबसाइट है, इसमें 34 DTH एडुकेशनल चैनल्स है। इन्हें कैसे चलाते हैं, जी सैट सैटेलाइट, जो कि टोटल कितने हैं, 15 सैटेलाइट्स। और ये कहाँ से अपलिंक किए जाते हैं, तो फिर ये किए जाते हैं फ्रॉम बाइसैक, कहाँ पर है, गांधीनगर में। अब कुछ डिफरेंस देखेंगे between traditional versus modern method. Traditional versus modern method of education. Traditional method में क्या था, मेमोराइजेशन को याद करने को मेन इंपॉर्टेंस दिया जाता था। मॉडर्न मेथड में अंडरस्टैंडिंग को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है कि कोई भी सब्जेक्ट आप जब पढ़ रहे हैं उस सब्जेक्ट को अंडरस्टैंड कीजिए। यहाँ पर फाइनल एम जो होता था वो डिग्री होता था। यहाँ पर अंडरस्टैंड करने के बाद सेकेंड स्टेज पे आता है वो किस चीज़ में अप्लाई कर सकते हैं, उस जो हम लोग पढ़ाई किए हैं वो कैसे हम लोग को इम्पोर्टेंट है, तो एप्लीकेशन। तीसरा है children of same age ability are group together. तो पहले क्या होता था कि सभी जो बच्चे हैं जो सेम एज के करीब करीब वो एक साथ पढ़ाई करते थे, पर यहाँ पर कोई भी ऐसा रूल नहीं है। जैसे कि एमबीए कॉलेज में जिसमें अगर आप जाएंगे तो फिर वहाँ पर आपको 20 साल के लड़के भी मिलेंगे और वहाँ पर 30 साल के लड़के भी मिलेंगे। तो यहाँ पर यहाँ कोई ऐसा रूल नहीं है कि सेम एज ग्रुप रहना चाहिए।
फिर देखेंगे लर्निंग थ्योरीज। लर्निंग थ्योरीज में पहला है behaviourist school of thought. Behaviourist school of thought ये मानता था कि हमारे, हमें याद करवाना चाहिए, जो एडुकेशन है उसे याद कराना चाहिए, तो उस एडुकेशन के थ्रू हमारे बिहेवियर में चेंज आना चाहिए। तो इसमें देखा जाता था लॉ ऑफ इफेक्ट कि एक ही चीज़ को बार बार करवाया जाता था ताकि हम लोग के अंदर तक वो चला जाए। लॉ ऑफ रेडीनेस कि एक सब्जेक्ट को सीखने के लिए स्टूडेंट कितना एक्साइटेड था, एक्साइटेड किया जाता है। और लॉ ऑफ एक्सरसाइज जिसमें स्टूडेंट्स को एक्सपीरियंस कराया जाता, बार बार एक ही सब्जेक्ट को पढ़ाया जाता था ताकि उसे अच्छे तरीके से याद हो जाए। फिर आता है conservationist school of thought. Conservationist, conservationist, इसका मैं प्रोनाउंसिएशन गलत कर रहा हूँ, आप देख लीजिएगा। इसमें क्या होता था, यहाँ पर मेन जो होता था वो अंडरस्टैंडिंग, तो बच्चों का सब्जेक्ट पढ़ाया जा रहा है वो समझ पा रहे कि नहीं, उस पर मेनली फोकस किया जा रहा था। और तीसरा है कंस्ट्रक्टिविस्ट। कंस्ट्रक्टिविस्ट में बच्चे जो समझ रहे हैं और बच्चे को कौन से चीज़ में इंटरेस्ट है उसके हिसाब से पढ़ाया जाता था। एक्सपेरिमेंटल लर्निंग। अब देखेंगे लर्निंग मेथड, पढ़ाई करने के लिए क्या-क्या मेथड है। Imitation, observation, experience, instruction, trial and error, experimentation और questioning. Basic conditions of learning, तो हमारे बेसिक कंडीशंस क्या होने चाहिए एक स्टूडेंट्स के, एक स्टूडेंट का बेसिक क्या क्राइटेरिया होना चाहिए ताकि उसे लर्निंग में हेल्प करे। रेडीनेस, पढ़ाई करने के लिए एक इच्छा होनी चाहिए उसके अंदर। इंटरेस्ट, मोटिवेशन। मोटिवेशन दो तरीके होते हैं, इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक का मतलब होता है जो अंदर से आता है, मतलब आपका अगर कोई सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है, आपको उस सब्जेक्ट के बारे में और नॉलेज गेन करना है, वो है इंट्रिंसिक। एक्सट्रिंसिक का मतलब होता है आउटसाइड, मतलब आप इसलिए उस चीज़ को पढ़ाई कर रहे हैं क्योंकि आपको पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद एक अच्छा पैकेज का नौकरी करना है, तो यही है आपका एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन, जो कि आपका आउटसाइड मोटिवेशन है। फिर आते हैं लर्निंग रेस्पॉन्स पे। अब लर्नर्स को जब टीच करवाते हैं टीचर्स, लर्नर्स से कैसे रिस्पॉन्स एक्सेप्ट कर सकते हैं। पहला है प्रॉम्प्टिंग, मतलब जो आंसर है उसका मान लीजिए पहले का पार्ट बता दिया गया या एक छोटा सा पार्ट बता दिया गया, स्टूडेंट्स को जो है प्रॉम्प्ट किया गया ताकि स्टूडेंट्स आंसर को कंप्लीट कर पाए।
फिर आता है रीडायरेक्शन। मान लीजिए कोई एक आंसर नहीं दे पाया तो दूसरे स्टूडेंट से सेम क्वेश्चन पूछा जाएगा, तीसरे स्टूडेंट से सेम क्वेश्चन पूछा जाएगा। इससे क्या होगा, क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स हैं सभी का ध्यान बना रहेगा कि उसको पता नहीं रहेगा कि ये क्वेश्चन अगला हो सकता है कि मुझसे पूछा जाए। फिर आता है इंक्रीजिंग क्रिटिकल नॉलेज। जो बच्चे का सोचने का तरीका है या फिर सोचने का क्षमता है, थिंकिंग नॉलेज है, उसे इंक्रीज किया जाता है। फिर आता है सीकिंग फर्दर इंफॉर्मेशन। ये वही है कि स्टूडेंट्स का कोई भी फील्ड में इंटरेस्ट जगाना, सीकिंग फर्दर इंफॉर्मेशन। फिर आते हैं लर्निंग एनवायरनमेंट पे। लर्निंग एनवायरनमेंट की अगर बात की जाए तो लर्निंग एनवायरनमेंट का मतलब होता है हम लोग का आसपास का जो जगह है वो कितना दूर हम लोग को इफेक्ट कर रहा है, वही है आपका लर्निंग एनवायरनमेंट। मान लीजिए आप रेड कलर, आप एक क्लासरूम में बैठे हैं, चारों तरफ का वॉल जो है वॉल रेड कलर का है, तो आप एक्साइटेड मूड में रहेंगे। मान लीजिए ग्रीन कलर का है तो फिर आप काम रहेंगे, और डार्क कलर का है तो आप सैड रहेंगे या फिर दूसरी कोई मूड में रहेंगे। तो लर्निंग एनवायरनमेंट यही होता है कि हमारे आसपास का एनवायरनमेंट हमारे पढ़ाई पे कितना ज़्यादा इफेक्ट करता है। इम्पोर्टेंस देखेंगे हम लोग, सबसे पहले देखेंगे फिजिकल एनवायरनमेंट। मान लीजिए आप कोई क्लासरूम में है और क्लासरूम पूरा यहाँ पर गंदा पड़ा हुआ है, तो आपको क्लास में ज़्यादा पढ़ने के लिए अच्छा नहीं लगेगा और आपको बेकार लगेगा। क्लास से स्मेल आ रहा है तो आपका पढ़ाई में भी मन नहीं लगेगा। और क्लास अगर नीट एंड टाइडी हो, सभी एक पे एक ही लाइन में बैठे हो और क्लास में कोई भी गंदा स्मेल नहीं आ रहा है, तो फिर आपको क्लास में मन लगेगा। यही है आपका फिजिकल एनवायरनमेंट। फिर आता है आपका साइकोलॉजिकल एनवायरनमेंट। साइकोलॉजिकल एनवायरनमेंट का मतलब यही होता है कि क्लास में मान लीजिए आपके दोस्त है या फिर दुश्मन है, मान लीजिए आपका किसी से झगड़ा हो गया सुबह को, तो फिर आपका मूड अच्छा नहीं रहेगा, तो यही है आपका साइकोलॉजिकल एनवायरनमेंट। फिर आता है आपका सोशल एनवायरनमेंट। सोशल एनवायरनमेंट में हम लोग देखते हैं हमारे आस पड़ोस के एनवायरनमेंट कैसा है। जैसे कि यहाँ फिजिकल एनवायरनमेंट में सिर्फ क्लासरूम तक या स्कूल तक बनता है, सोशल एनवायरनमेंट में हम लोग कहाँ पर रहते हैं, हमारे दोस्त कैसे हैं, ये सबको मिलाया जाता है। फिर आता है मोटिवेशनल क्लाइमेट। मोटिवेशनल क्लाइमेट में क्या होता है, बच्चों को इंस्पायर किया जाता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बच्चे उनके पिक्चर्स जो है।
क्लास के सामने लगाए गए। इससे क्या होता है, जो ये बच्चे का और उसका नाम लगाया गया, इससे क्या होता है, बच्चे को एक इंटरेस्ट बनता है पढ़ाई करने में, और उसको भी मन होता है कि हाँ अगले टाइम उसका भी जो पिक्चर है बोर्ड पे लगाया जाएगा और उसका भी नाम होगा पूरे क्लास के सामने। तो ये हो गया मोटिवेशनल क्लाइमेट। फिर आता है लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक। लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक एक होते हैं फील्ड डिपेंडेंट और एक होता है फील्ड इंडिपेंडेंट। तो सबसे पहले फील्ड का मतलब समझते हैं। हमारे आस पड़ोस का जो एनवायरनमेंट होता है, लर्निंग एनवायरनमेंट होता है, उसी को हम लोग फील्ड कहते हैं। तो फील्ड डिपेंडेंट कौन होता है, जो ये एनवायरनमेंट पे डिपेंड होता है, और फील्ड इंडिपेंडेंट कौन होते हैं, जो इन पे डिपेंड नहीं करते। तो इंडिपेंडेंट होते हैं टीचर्स, डिपेंडेंट होते हैं स्टूडेंट। फिर आएंगे हम लोग रिफ्लेक्टिविटी और इम्पल्सिविटी में। रिफ्लेक्टिविटी और इम्पल्सिविटी की बात अगर की जाए तो इम्पल्सिविटी वो होता है जो इम्पल्स डिसीजन लेता है। जैसे कि क्लास में आप देखेंगे कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो सबसे पहले एक बच्चा हाथ उठाता है, तो ये एक इम्पल्स, इम्पल्सिविटी कहा जाता है, इम्पल्स एक्शन होता है। और दूसरा होता है रिफ्लेक्टिविटी, जो बच्चे होते हैं जो चुपचाप बैठे रहते हैं और क्वेश्चन जब उनसे डायरेक्टली पूछा जाता है तभी वो आंसर देते हैं। ये सब स्टूडेंट्स को कहा जाता है रिफ्लेक्टिव, जो क्वेश्चन को अच्छे तरीके से समझते हैं और फिर उसका आंसर ऑर्गेनाइज करने के बाद आंसर देते हैं। तो ये रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्टिविटी एंड इम्पल्सिविटी। क्लासरूम में जो पढ़ाई होता है वो तीन तरीके के होते हैं। एक होता है विजुअल लर्नर्स जो देख के, ऑडिटरी जो सुन के, मोटर लर्नर्स जो कोई काम करके उस चीज़ को सीखते हैं। मोटर लर्नर्स का एक अच्छा एग्जाम्पल ये बच्चा हो जाएगा, क्योंकि अगर आप अच्छे से देखेंगे तो वो साइकिल पे पेडल नहीं कर रहा, उसे पता है कि एक स्लोप पे जब वो चलता है तब वो बाईसाइकिल उसकी आसानी से चलेगी। और दूसरा आप ये देख सकते हैं कि ये बच्चा जब एक जगह पे पहुंच जाता है तो अचानक ही एक ऊंचे जगह पे पहुंच के धक्का खाता है। इससे बच्चे को ये पता चलेगा कि ऊंचे जगह पे जब पहुंचेंगे तब हम लोग को स्लो होना है या फिर ब्रेक कसना है। तो ये काम करके ही बच्चे को पता चलेगा। तो यही है हमारे motor learning skill on the basis of listening.
तो सबसे पहले आता है हम लोग का एक्टिव लिसनिंग, जो हम लोग जो टीचर होते हैं उनको अच्छे से सुनते हैं कि टीचर्स क्या डिक्टेट कर रहे हैं। फिर आता है एम्पैथिक लिसनिंग। एम्पैथिक लिसनिंग मतलब जो स्पीकर है उसके प्रति हम लोग कोई इमोशन रखते हैं और उससे अच्छे तरीके से सुनते हैं। फिर आता है इवैल्यूएटिव लिसनिंग, जो कि ज़्यादातर हम लोग के डिबेट के टाइम में होते हैं कि कोई पॉइंट जब स्पीकर बोलता है तब वो सही है कि गलत है उससे उसे सुनते हैं हम लोग, वही है इवैल्यूएटिव लर्निंग। फिर आता है अप्रिशिएटिव लर्निंग। अप्रिशिएटिव लर्निंग ज़्यादातर हम लोग स्टैंड अप कॉमेडियन जिनके पास जाते हैं, that is through appreciative learning. तो यूट्यूब में हम लोग पहले उनके वीडियोस देखते हैं, उनके वीडियोस जब हम लोग को पसंद आते हैं तब उनके पास हम लोग जाते हैं कि उनकी वो जो बातें करते हैं उनको हम अप्रिशिएट करते हैं, वही है अप्रिशिएटिव लिसनिंग। वो कॉमेडियंस हो गए, कॉमेडी शोज या फिर मूवीज़ में जो हीरोज होते हैं डायलॉग्स, फिर आपके फेवरेट्स यूट्यूब फेवरेट यूट्यूबर्स जो होते हैं, ये सब थ्रू अप्रिशिएटिव लिसनिंग होते हैं। फिर होता है on the basis of thinking. On the basis of thinking अगर देखा जाए तो एक होता है रिफ्लेक्टिव थिंकिंग, जो एक स्टूडेंट्स को सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है वो चीज़ क्या है, क्यों सही है और क्या गलत है, ये सब होता है रिफ्लेक्टिव थिंकिंग जो स्टूडेंट्स करते हैं। क्रिएटिव थिंकिंग जो हमारे आर्टिस्ट होते हैं। प्रैक्टिकल थिंकर्स जो होते हैं बिजनेसमैन। प्रैक्टिकल थिंकर्स मतलब कोई भी काम करने से मुझे कितना प्रॉफिट होगा या फिर कितना लॉस होगा, वो होते हैं प्रैक्टिकल थिंकर्स। फिर होते हैं कॉन्सेप्चुअल थिंकर्स, ये एंटरप्रेन्योर्स को कहा जाता है कॉन्सेप्चुअल थिंकर्स। कि कोई कॉन्सेप्ट है, मान लीजिए कि कोई चक्का है और चक्का से क्या होता है, आपका जो वेट होता है वेट को खींचने में आसानी होता है। तो एक एंटरप्रेन्योर ने क्या किया, जो भारी बैग्स होते हैं हमारे बैग्स होते हैं उसके नीचे छोटे चक्के लगा दिए, तो अब वो भारी बैग्स हम लोग को कैरी करने के लिए आसान हो गया। यही है आपका कॉन्सेप्चुअल थिंकर, जो कि आपको सबको पता है कि चक्का कॉन्सेप्ट तो सबको पता है कि वेट कम करता है, पर उसने ऐसे कॉन्सेप्ट को यूज़ किया ताकि वो बेनिफिट कर पाए। यही होते हैं कॉन्सेप्चुअल थिंकर्स। फिर आते हैं हम लोग एडोलेसेंट लर्नर्स पे। एडोलेसेंस लर्नर्स आपके एग्जाम्स में नहीं आते, फिर भी मैं एक बार आपको बता देता हूँ। एडोलेसेंस लर्नर्स हम तीन हिस्से में डिवाइड कर सकते हैं। अर्ली एडोलेसेंस जब बचपन होता है, मिडिल एडोलेसेंस जब 11 टू 15 होता है, और उसके बाद आता है लेट एडोलेसेंस। लेट एडोलेसेंस मतलब हम लोग जब टीनेज पार कर जाते हैं और टीनेज के वक्त रहता है।
फिर आता है एकेडमिक अचीवमेंट। एकेडमिक अचीवमेंट अगर बात की जाए इन एडोलेसेंस का क्या होता है तो वो डिपेंडेंट ऑन टीचर्स की टीचर्स क्या पढ़ाएंगे उसी पे वो डिपेंडेंट रहते। The learner adds on to old information. अब बचपन में उनको जो जो इंफॉर्मेशन मिला है उसे वो ऐड करते जाते हैं और न्यू इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं। गोल ओरिएंटेड, यहाँ पर उनको पता होता है कि उसे किस लिए पढ़ाई करना है और वो पढ़ाई करके क्या गोल रिसीव करना चाहते हैं। जैसे कोई कोई नर्सरी के बच्चे को पता ही नहीं होगा कि फर्स्ट क्या होता है सेकंड क्या होता है, उसे उससे मतलब नहीं होगा। पर एक एडोलेसेंट को पता है कि क्लास में टॉप करना क्या होगा, अच्छे कॉलेज में, अच्छा कॉलेजेस में जाना क्या होता है, वो गोल ओरिएंटेड होते हैं। और होता है उनका रिफ्लेक्टिव थिंकिंग। इमोशनल चेंजेस अगर देखा जाए, जो लर्नर होते हैं it is stress will hamper their studies. तो यहाँ पर हम लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं ड्यूरिंग द टीनेज ईयर्स। यहाँ पर मूड स्विंग्स भी होते हैं और यहाँ पर हम लोग के कॉन्शियस फॉर्मेशन होता है, मतलब कौन सा चीज़ करना चाहिए या फिर कौन सा चीज़ हम लोग को नहीं करना चाहिए। फिर आएंगे Piaget's theory of cognitive development. Piaget's theory of cognitive development में उन्होंने जो हम लोग का टिल टीन इयर्स है उसे चार हिस्से में डिवाइड किया है। पहला है हमारा सेंसरी पीरियड। ये हम जब जन्म लेते हैं वहाँ से दो साल तक हमारे सेंसरी पीरियड होते हैं। यहाँ पर हम लोग हमारे जो फाइव सेंसेस होते हैं उनको एक्सप्लोर करते हैं। सेकेंड आता है pre operational period. Pre operational period होता है क्लास टू, क्लास टू बोला, दो साल के उम्र से सात साल के उम्र तक। यहाँ पर बच्चों के इमेजिनेशन जो है बहुत स्ट्रांग होते हैं। आप बच्चों से देखेंगे तो उनका एक इमेजिनरी फ्रेंड होता है, इमेजिनेशन में ही वो खेलते हैं और वो सब चीज़ के बारे में बहुत सारा क्वेश्चन करते हैं। तो ये टाइम होता है प्री ऑपरेशनल पीरियड। फिर आता है concrete operational period. Concrete operational period होता है फ्रॉम सेवन टू इलेवन ईयर्स। यहाँ पर वो सब्जेक्ट को समझने लगते हैं धीरे धीरे और ये सब्जेक्ट उनकी कौन से काम में आएगा ये भी उनको पता चलता है, अंडरस्टैंड लॉजिक। और इसका फाइनल है eleven to fifteen years. Eleven to fifteen years में वो समझ जाते हैं कि कोई भी चीज़ जो होता है उसका मेन लॉजिक होता है और उस लॉजिक के हिसाब से काम किया जाता है। ये समझते हैं वो फॉर्मल ऑपरेशनल पीरियड के दौरान। फिर आएंगे हम लोग एडल्ट लर्नर्स पे। एडल्ट लर्नर्स इंडिया में तो उतने फेमस नहीं है, पर यूएसए और बाकी देशों में ये काफ़ी फेमस है। जो स्टूडेंट्स है आर्थिक वजह से या दूसरे वजह से पहले अपना एजुकेशन कंप्लीट नहीं कर पाए थे, बाद के टाइम में आके एजुकेशन को कंप्लीट करते हैं। तो ये क्या है, एंड्रोगॉगी, जहाँ पर एडल्ट लर्निंग होता है और जो स्टूडेंट्स होते हैं वो खुद से ही पढ़ाई करते हैं।
The learner is independent, और जो पढ़ाई होता है वो ज़्यादातर अबाउट द स्किल्स होता है। तो यहाँ पर थ्योरी ज़्यादा नहीं पढ़ाया जाता है, यहाँ पर डे टू डे लाइफ में जो स्किल्स यूज़ करते हैं उनके बारे में सिखाया जाता है। अब देखेंगे एजुकेशनल टेक्नोलॉजी के बारे में। एजुकेशनल टेक्नोलॉजी की बात की जाए तो एजुकेशनल टेक्नोलॉजी दो तरह के होते हैं, एक है आपका हार्डवेयर अप्रोच और एक है आपका सॉफ्टवेयर अप्रोच। हार्डवेयर अप्रोच में टीचर जो है, टीचर मेन सेंटर्ड होते हैं और टीचर का ओपिनियन ही सिर्फ मैटर करता है। सॉफ्टवेयर अप्रोच में स्टूडेंट्स को लाया जाता है और स्टूडेंट्स के नॉलेज को देखा जाता है, स्टूडेंट्स के ओपिनियन भी मैटर करता है। जैसे मैं यहाँ पर अगर एग्जांपल दूँ, मैं जो ये वीडियो बना रहा हूँ, ये वीडियो का जो लेक्चर है वो कश्मीर में भी कोई अगर स्टूडेंट देखेगा तो सेम होगा और कन्याकुमारी में भी अगर कोई स्टूडेंट देखेगा तो सेम होगा। और सॉफ्टवेयर अप्रोच क्या है, मैं अगर आप लोग से पूछूं कमेंट करने के लिए कि आप लोग को कितना समझ में आया, तो फिर कश्मीर, कश्मीर में जो स्टूडेंट है उसे, उसे शायद 70% समझ में आया और जो कन्याकुमारी में है उसे 71% या फिर 72% समझ में आया। तो कभी भी लेवल जो है समझने का वो सेम नहीं होता। और सॉफ्टवेयर अप्रोच में हर एक स्टूडेंट अपना डिफरेंट ओपिनियन देता है। जैसे कि मैं अगर आपको बोलूँ कमेंट करने के लिए कि वहाँ पर आपका दिन कैसा है या फिर वहाँ का वेदर कैसा है, कभी भी दो स्टूडेंट्स जो है वो सेम आंसर नहीं करेंगे। जैसे कि कोई बोलेगा वहाँ पर बहुत धूप है, कोई बोलेगा वहाँ पर तो दिन है, कोई बोलेगा वहाँ पर रोश रात का टाइम है, कोई बोलेगा वहाँ पर रेनफॉल है। कभी भी कोई दो स्टूडेंट सेम आंसर नहीं देते। वही है आपका सॉफ्टवेयर अप्रोच। आता है types of instructional facilities. Types of instructional facilities तीन प्रकार के होते हैं। आपका ऑडियो जो, जो आपको सुनाई देता है, विजुअल जो आप देखते हैं, ऑडियो विजुअल जिसमें इन दोनों को मिला दिया जाता है। तो पहले ऑडियो के बारे में देखेंगे। ऑडियो के क्या क्या एग्जाम्पल है, जैसे कि स्लाइड, हैंडहेल्ड प्रोजेक्टर, ये आपका हैंडहेल्ड प्रोजेक्टर, वीडियो प्रोजेक्टर और ओपेक प्रोजेक्टर। ओपेक प्रोजेक्टर क्या होता है? ओपेक प्रोजेक्टर मेनली आपके जियोग्राफी के जो इंस्टीट्यूट्स होते हैं हायर लेवल के, वहाँ पर यूज़ किया जाता है। यहाँ पर मान लीजिए कोई इंपॉर्टेंट मिनरल रखा गया, यहाँ पर से ऊपर से जो लाइट सोर्स है इस मिनरल पे पड़ता है और फिर उस लाइट सोर्स से ये मिनरल चमकने लगता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरा ग्लास है, तो उससे भी लाइट रिफ्लेक्ट होके इस मिनरल पे पड़ता है, तो स्टूडेंट्स जो है मिनरल का अच्छे तरीके से देख सकते हैं। तो यही है आपका ओपेक प्रोजेक्टर।
फिर आते हैं non projected visual instructional facility. Non projected visual instructional facility क्या क्या है? जैसे कि आपके चार्ट्स हो गए, फिर आपके फ्लैश कार्ड हो गए। फ्लैश कार्ड क्या होते हैं? ऐसे कार्ड्स होते हैं छोटे जो कि ज़्यादातर बच्चों के लिए यूज़ किया जाता है, जहाँ पर एक पर्टिकुलर चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन दिया जाता है। जैसे कि अल्फ़ाबेट के बारे में, ए से क्या होता है, एप्पल का स्पेलिंग क्या होता है, इन सब के बारे में एक कार्ड में इंफॉर्मेशन दिया जाता है। इसी को कहा जाता है flash card. Poster, picture, graph, map और डायग्राम, ये सारे non projected visual instructional facility. इन्हीं में आता है आपका डिस्प्ले बोर्ड। डिस्प्ले बोर्ड में आता है ब्लैक बोर्ड, फिर आता है आपका व्हाइट बोर्ड। व्हाइट बोर्ड क्या होता है? ब्लैक बोर्ड जैसा ही होता है, पर इसमें क्या होता है, टीचर जो बोर्ड पे लिखते हैं वो एक पेन यूज़ करते हैं और इस पेन से इंफॉर्मेशन लिखने के बाद डस्टर से मिटा देते हैं। ये आपका व्हाइट बोर्ड। बुलेटिन बोर्ड, फिर फ्लैनल बोर्ड। फ्लैनल बोर्ड में क्या होता है, एक बोर्ड होता है जहाँ पर थ्री डी पिक्चर्स लगाया जाता है। इससे बच्चों के लिए ज़्यादातर यूज़ किया जाता है और टीचर्स एक एक पिक्चर को दिखा के जो स्टूडेंट्स हैं उनको इन्फॉर्मेशन देते हैं और नॉलेज देते हैं, ताकि उस चीज़ के बारे में स्टूडेंट्स को नॉलेज हो। मैग्नेटिक बोर्ड, मैग्नेटिक बोर्ड मतलब जो बोर्ड है उसमें चुंबकीय गुण है और आप कोई भी चीज़ जो है, आप अगर चुंबकीय गुण होगा वहाँ पर चिपका सकते हैं। फिर आता है पेग बोर्ड। पेग बोर्ड क्या होता है, जो बोर्ड में है छोटे छोटे बहुत सारे होल्स किए जाते हैं और इस होल्स में आप अपने इंस्ट्रूमेंट्स या फिर इंपॉर्टेंट चीज़ें लगा सकते हैं। इसे ही कहा जाता है आपका पेग बोर्ड। फिर आता है आपका थ्री डायमेंशनल मॉडल, जो कि थ्री डी मॉडल है, स्पेसिमेन, और फिर आता है आपका ग्लोब। अब बात करेंगे ऑडियो इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटी के बारे में। ऑडियो इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटी अगर बात की जाए, ऑडियो इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटी में आता है रेडियो, फिर आता है podcast, recording, digital audio player, जिसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है आईपॉड, फिर आता है मोबाइल और टेलीविज़न। अब देखेंगे एक्टिविटी इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटी। इंस्ट्रक्शन दिया जाता है थ्रू द एक्टिविटीज़। क्या क्या है इसमें? फील्ड ट्रिप्स, एक्सपेरिमेंटेशन, ड्रामेटिक्स और programmed instruction. Cone of experience की अगर बात की जाए तो कोन ऑफ एक्सपीरियंस किसने दिया था? तो ये दिया था आपके एडगर डेल ने। इसमें क्या है, this is to prove that learning by doing. कोई भी काम आप जितना ज़्यादा करते हैं उतना आप ज़्यादा सीखेंगे। इसमें सिंपल थ्योरी है, मोर सेंसेस equals to more. जितना ज़्यादा आप सेंसेस को यूज़ करेंगे उतना आपका पढ़ाई करने के लिए अच्छा होगा, याद रखने के लिए अच्छा होगा। जैसे कि आप अगर देखेंगे तो फिर आप सिर्फ पढ़ेंगे तो फिर आपको टेन परसेंट ही याद रहेगा, अगर सुनेंगे तो ट्वेंटी परसेंट, थर्टी परसेंट। अगर आप खुद से वहाँ जाकर देखेंगे ten percent of what they read, इसलिए बोला जाता है कि कोई चीज़ मान लीजिए मैं पढ़ता हूँ उससे ज़्यादा इफेक्ट होता है जब मैं वो चीज़ अपने सामने देखता हूँ। यहाँ पर एग्जाम्पल, अगर ताजमहल के बारे में बात की जाए तो ताजमहल के बारे में मुझे क्वेश्चन पूछा गया कि कितने सारे मीनार है इन ताजमहल, इसके बारे में अगर मैं पढ़ लूँगा तो टेन परसेंट ही याद रहेगा, और मैं अगर ताजमहल खुद से जाकर देखूँगा तो मुझे थर्टी परसेंट याद रहेगा, क्योंकि मैंने अपने आंखों से देखा था और मैंने अपने सामने देखा था। Fifty percent of what they see and hear, seventy percent of what they see and write and ninety percent of what they do. तो हम लोग जो काम करते हैं उसका सबसे ज़्यादा इफेक्ट होता है और हम लोग को वो चीज़ सबसे अच्छे तरीके से याद रहता है। फिर आएंगे हम लोग इवैल्यूएशन पे। अब इवैल्यूएशन क्या होता है ये समझने से पहले हम लोग कुछ टर्म्स समझ लेते हैं। मान लीजिए एक स्टूडेंट है टॉम, टॉम को मान लीजिए फिजिक्स में सिक्सटी मार्क्स मिला और मैथ्स में उसको मिला है फिफ्टी। तो मेजरमेंट क्या हो गया, मेजरमेंट हो गया टॉम को कितना मार्क्स मिला, वही हो गया आपका मेजरमेंट। अब असेसमेंट क्या हो गया, इन दोनों को मिला के सिक्सटी प्लस एट्टी हो गया वन फोर्टी। तो ये असेसमेंट हो गया कि ओवरऑल टॉम को सब सब्जेक्ट मिला के कैसा उसने परफॉर्म किया, सब सब्जेक्ट मिला के जब देखा जाता है वो होता है आपका असेसमेंट। फिर आ गया आपका इवैल्यूएशन। इवैल्यूएशन में देखा जाता है, मान लीजिए ये पहला सेम का मार्क्स है टॉम का वन फोर्टी और सेकेंड सेम में टॉम को मिला हंड्रेड मार्क्स। तो क्या, क्या नॉलेज मिलेगा इवैल्यूएशन से हम लोग को कि टॉम का जो परफॉर्मेंस है सेकेंड सेम में फोर्टी मार्क्स कम हो गया। तो इवैल्यूएशन जो है वो पूरा देखता है ओवरऑल परफॉर्मेंस। अब देखेंगे types of evaluation. Types of evaluation में देखेंगे on the basis of approach. तो बेसिस ऑफ अप्रोच में देखें तो क्वांटिटेटिव टेक्निक दो तरीके के होते हैं, एक क्वांटिटेटिव एक क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव हम लोग मार्क्स पे डिसाइड करते हैं, इवैल्यूएट करते हैं, और क्वांटिटेटिव हम लोग ग्रेड पे डिसाइड करते हैं।
फिर देखेंगे on the basis of phase of instruction. तो पहला है आपका प्लेसमेंट। प्लेसमेंट इवैल्यूएशन वो होता है जो कोई एंट्रेंस एग्जाम में लिया जाता है टू टेस्ट द नॉलेज, कि पहले से स्टूडेंट को कितना नॉलेज है वो देखने के लिए जब एग्ज़ाम लिया जाता है वो होता है प्लेसमेंट। फिर आता है फॉर्मेटिव। फॉर्मेटिव मान लीजिए आप ये यूनिट कंप्लीट करने के बाद जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करते हैं, वो हो गया आपका फॉर्मेटिव नॉलेज। फिर आता है आपका डायग्नोस्टिक नॉलेज। आप जब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तब कुछ क्वेश्चंस में आपको प्रॉब्लम होता है, फिर वो आप अच्छे तरीके से उस थ्योरी पार्ट को पढ़ते हैं, फिर से वो प्रॉब्लम को समझते हैं और आंसर सॉल्व करते हैं। तो डायग्नोस्टिक में एक प्रॉब्लम जो है सर डायग्नोस करना है मेन क्राइटेरिया। फिर आता है समेटेटिव। समेटेटिव में आपको जब पूरा एग्जाम मतलब पूरा आप अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं, मान लीजिए पेपर वन आपने पूरा अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया, फिर आप जब मॉक टेस्ट देते हैं वो होता है summative. On the basis of nature of reference. On the basis of nature of reference दो होते हैं, एक होता है क्राइटेरियन और दूसरा होता है नॉर्म। क्राइटेरियन, क्राइटेरियन में क्या होता है, एक फिक्स क्राइटेरिया होता है। मान लीजिए टॉम जो है, टॉम 50 मिनट्स में एक किलोमीटर भाग सकता है, तो एक फिक्स क्राइटेरिया हो गया कि टॉम कितना जल्दी रन कर सकता है। इसके ऊपर जब इवेल्युएट किया जाता है उसे बोला जाता है क्राइटेरिया रेफरेंस। फिर आता है नॉर्म रेफरेंस। नॉर्म रेफरेंस में क्या होता है, मान लीजिए दूसरा बंदा है मैक्स, और मैक्स आपके 40 मिनट में एक किलोमीटर भागता है। इससे हम लोग को क्या नॉलेज मिला है कि टॉम जो है वो है फास्ट। तो जब स्टूडेंट्स को कंपेयर किया जाता है तो उसके बेसिस पे रिजल्ट डिक्लेयर किया जाता है, उसे कहा जाता है नॉर्म रेफरेंस। जैसे UGC NET में आपके कट ऑफ मार्क्स डिसाइड किया जाता है after the students have given exam, और स्टूडेंट्स कैसा एग्जाम देते हैं उसके ऊपर डिसाइड किया जाता है, तो उसी तरीके उसको कहा जाता है नॉर्म रेफरेंस। फिर आता है on the basis of purpose. On the basis of purpose होता है डायग्नोस्टिक टेस्ट, जो कोई प्रॉब्लम समझने के लिए। एप्टीट्यूड टेस्ट मतलब हम लोग का कितना नॉलेज है किसी सब्जेक्ट में या फिर इंटरेस्ट है। फिर अचीवमेंट टेस्ट हम लोग को रैंकिंग देने के लिए, और प्रोफिशिएंसी टेस्ट हम लोग का नॉलेज देखने के लिए, सब्जेक्ट में हम लोग को कितने अच्छे तरीके से नॉलेज है।
फिर आता है on the basis of grades. The basis of grades अगर देखा जाए तो दो हिस्से होते हैं, एक है डायरेक्ट, तो डायरेक्ट में मार्क्स दिया जाता है, तो इनडायरेक्ट में आपके ग्रेड्स दिए जाते हैं। अब जो इनडायरेक्ट है ये फिर से दो हिस्से हैं, एक है एब्सोल्यूट ग्रेडिंग और एक है रिलेटिव ग्रेडिंग। ये जो पिक्चर है वो आपके रिजल्ट का एक पिक्चर है, मैं ये मिटा देता हूँ। तो एब्सोल्यूट ग्रेडिंग में क्या होता है, जो एग्जैक्ट परसेंटेज होता है जो स्टूडेंट को मिलता है उसी हिसाब से उसको ग्रेडिंग मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उसको 70 मार्क्स मिले हैं आउट ऑफ 100, तो यहाँ पर उसको एब्सोल्यूट ग्रेडिंग कितना मिलेगा, 70 परसेंटेज। सेवेंटी परसेंट में मान लीजिए उसका एब्सोल्यूट ग्रेडिंग दिया गया बी। उसके बाद देखेंगे रिलेटिव ग्रेडिंग। रिलेटिव ग्रेडिंग में देखा जाएगा बाकी स्टूडेंट्स ने कैसा मतलब पेपर को दिया है और उसके हिसाब से उसको मार्क्स दिए जाएंगे। तो रिलेटिव ग्रेडिंग में आप देख सकते हैं बाकी स्टूडेंट्स के कंपेयर में उसने जो मार्क्स किया वो है 99.78 परसेंटेज, 99.78 परसेंटेज। तो इसके हिसाब से उसका ग्रेडिंग दिया जाए उसका ग्रेड मिलेगा ए। तो यही है आपका रिलेटिव ग्रेडिंग। फिर आता है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम। ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी लाया गया था उसमें लाया गया है ये चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम। इसमें आप डिफरेंट सब्जेक्ट्स चूज कर सकते हैं और डिफरेंट सब्जेक्ट कंबाइन कर सकते हैं आपके इंटरेस्ट के अनुसार एक सब्जेक्ट बनाने के लिए। इसमें क्या क्या इंक्लूड रहेगा, इसमें रहेगा आपका एक कोर्स सब्जेक्ट, इलेक्टिव कोर्स जो कि आपका कोर कोर्स को हेल्प करेगा, जनरली इलेक्टिव कोर्स जो कोई भी आप सब्जेक्ट जिसमें आपको इंटरेस्ट है आप चूज कर सकते हैं, प्रोजेक्ट जो भी आप कोर्स कर रहे हो उसको हेल्प करने के लिए एक प्रोजेक्ट, एबिलिटी एनहांसमेंट कोर्स जो आपको एक पर्टिकुलर स्किल सिखाएगा जो कि सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा। फिर आता है computer based testing. Computer based testing का शॉर्ट फॉर्म होता है सीबीटी। आपको फिर से दो स्टूडेंट्स लेते हैं, एक है टॉम, दूसरा है मैक्स। तो सबसे पहले लीनियर टेस्ट देखते हैं। लीनियर टेस्ट में क्या होता है, लीनियर टेस्ट में फिक्स्ड क्वेश्चंस रहते हैं और ये सबके लिए सेम रहते हैं। मान लीजिए सौ क्वेश्चंस हैं और टॉम और मैक्स को सौ क्वेश्चंस दिए गए, तो मान लीजिए टॉम अगर कोई क्वेश्चंस सॉल्व नहीं कर पाया, सॉल्व नहीं कर पाया तब भी उसको डिफिकल्ट क्वेश्चन से मिलेंगे।
डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस, और मैक्स ने कोई सॉल्व कर लिया तब भी उसको डिफ़िकल्ट क्वेश्चन मिलेंगे। मतलब जो लेवल है वो सेम रहेगा, दोनों के लिए लेवल सेम रहेगा। अब देखेंगे एडेप्टिव टेस्ट में क्या होता है। एडेप्टिव टेस्ट में मान लीजिए दो स्टूडेंट्स हैं टॉम और मैक्स, वो एक पर्टिकुलर एग्ज़ाम दे रहे हैं। तो एग्ज़ाम का पैटर्न ऐसा है कि मान लीजिए जो कंप्यूटर है, कंप्यूटर में थाउजेंड क्वेश्चंस फीड कर गए हैं, तो टॉम जो है वो क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पा रहा है और मैक्स जो है क्वेश्चंस को सॉल्व कर पा रहा है। तो टॉम को थोड़े से ईजियर क्वेश्चंस दिए जाएंगे ताकि वो सॉल्व कर पाए, और मैक्स को जो है उसे और भी ज़्यादा डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस दिए जाएंगे ताकि मैक्स का कितना जो लेवल है उसे चेक किया जा सके। यही है आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्टिंग। फिर देखेंगे हम लोग करिकुलम के बारे में। तो करिकुलम समझने पहले समझते हैं सिलेबस और करिकुलम में क्या डिफरेंस होता है। सिलेबस जो है और करिकुलम, सिलेबस आपके थ्योरी बेस्ड है कि क्लास में क्या पढ़ाया जाएगा वही है सिलेबस। और करिकुलम में क्या है, क्या क्या आपका एक्टिविटी करवाया जाएगा, थ्योरी करवाया जाएगा, सब कुछ मिला के आपके करिकुलम होता है। जैसे कि आपको एमबीए कराया जाएगा, टूरिज्म या फिर दूसरे कोई सब्जेक्ट का कोर्स कराया जाएगा, वो होता है आपका करिकुलम। यहाँ पर देख लेंगे हम लोग types of curriculum. Types of curriculum में पहला आता है सब्जेक्ट सेंटर्ड करिकुलम। मान लीजिए कोई सब्जेक्ट में आप ऑनर्स करने गए, लीजिए फिजिक्स में जब आप ऑनर्स करने गए तब सिर्फ आपको फिजिक्स के बारे में ही पता चलेगा, फिजिक्स का पूरा सब्जेक्ट जो है उसका नॉलेज आपको दिया जाएगा। ये करिकुलम, तो ये जो करिकुलम है वो ज़्यादा एक्टिविटी पे बेस्ड ना होके सब्जेक्ट का थॉरो नॉलेज जो है उसे देने में बेस्ड है। दूसरा है आपका बिहेवियरिस्ट करिकुलम। मान लीजिए आपने एमबीए में कहीं पे एडमिशन लिया, तो एमबीए में एडमिशन लेने के बाद आपको वहाँ पर थ्योरी कराया जाता है, आपको लैंग्वेज सिखाया जाता है, कोई फॉरेन लैंग्वेज, प्लस आपको पब्लिक स्पीकिंग सिखाया जाता है। तो ये हो गया आपका बिहेवियरिस्ट करिकुलम, मतलब स्टूडेंट का ओवरऑल डेवलपमेंट देखा जाता है। फिर आपका आ गया learner centred curriculum. Learner centred curriculum, मान लीजिए कोई ड्रामा कॉलेज में गया, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा जहाँ से हमारे बॉलीवुड के बड़े बड़े एक्टर्स पास आउट हुए। तो नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में क्या होता है, स्टूडेंट को क्या चाहिए उसके हिसाब से दिया जाता है। जैसे उसको एक्टिंग लेसन्स दिए जाते हैं, मूवीज़ दिखाया जाता है, स्पीच थेरेपी दिया जाता है। तो ये सब दिया जाता है लर्नर को ताकि वो अच्छे से डेवलप कर पाए और लर्नर को क्या क्या ज़रूरत है उसके हिसाब से करिकुलम बनाया जाता है। तो ये वीडियो देखने के लिए thank you so much. I hope आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा और चैनल को अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं भी करते एटलीस्ट एक लाइक कर दीजिएगा, तो मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है।